Hello friends, welcome to evolution learning academy. देखिए आज हम बात करेंगे Reptiles के classification के बारे में। इसकी जो प्रीवियस लेक्चर थी उसमें हमने एम्फीबिया ख़त्म किया, फिश ख़त्म किया। देखिए इस video का पीडीएफ मैं telegram पे अपलोड कर दूंगा, जिसका पासवर्ड मैं इसी video के बीच में बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं रेप्टिलिया। देखिए रेप्टिलिया के अगर हम जनरल करेक्टर के बारे में बात करें तो क्या होता है, rep-, reptiles represent the first class of vertebrate fully adapted life of. देखिए इसके जो पहले हमने पढ़ा वर्टिब्रेट्स, जैसे फिश पढ़ा वो एक्वेटिक, उसके बाद हमने एम्फीबिया पढ़ा वो एक्वेटिक और लैंड दोनों में एम्फीबियन उसकी लाइफ थी। पर यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे पूरी तरह से, अ, वाटर को छोड़ के ये कहाँ पे आ गया, ड्राई प्लेस पे, लैंड पे। इसमें एक्वेटिक फॉर्म भी पाए जाते हैं या कुछ एक्वेटिक में रहते हैं, पर यहाँ पे क्या हुआ, ये अडेप्ट हो गया है बिल्कुल लैंड पे रहने के लिए। ओके, अब देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, लिखा हुआ है कि they have no obvious diagnostic characteristic of their own. इसका कोई अलग से कैरेक्टरिस्टिक नहीं है कि हम इसको अलग कर सकते हैं अदर क्लास ऑफ वर्टिब्रेट से। इसमें मिक्स कैरेक्टर हैं। किसके कैरेक्टर हैं? The character of reptiles are in fact a combination of character that fish और एम्फीबिया कैरेक्टर इसके अंदर पाया जाएगा, बर्ड्स और मैमल कैरेक्टर पाया जाएगा। इसमें क्या पाया जाएगा, बर्ड और मैमल का कैरेक्टर पाया जाएगा इसमें। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कॉम्बिनेशन है सभी चीज़ों का। ओके, अब देखिए क्या होगा, यहाँ का लिखा है the class name refers to the mode of locomotion. अब देखिए इस क्लास का नाम रेप्टिलिया क्यों रखा गया है, इसका नाम रेप्टिलिया रखा गया है कैसे, देखिए इसके लोकोमोशन के आधार पर रखा गया है, according to their locomotion. Locomotion कैसा, यहाँ पे क्या लिखा है, रेप्टम। रेप्टम मीन्स क्या होता है, क्रीप। जितने भी आपने देखा होगा रेप्टिलिया वो क्या करते हैं, वो रेंगते हैं, इसलिए इसका नाम क्या रखा गया है, रेप्टिलिया। ठीक, फिर लिखा है and the study of reptiles is called herpetology. Study of reptile क्या कहते हैं, हर्पेटोलॉजी कहते हैं। ओके, अब देखिए, देखिए अब इसका कैरेक्टर देखिए करके देखते हैं। इसमें लिखा है प्रीडोमिनेंट टेरेस्ट्रियल, ये टेरेस्ट्रियल होंगे, क्रीपिंग होंगे, बोरोइंग होंगे, ये बहुत ही सिंपल सिंपल पॉइंट्स है। ये क्या होंगे, एयर ब्रीदिंग होंगे। और यहाँ पे लिखा है कोल्ड ब्लडेड। तो यहाँ पे जो हार्ट का चैम्बर होगा वो भी अभी चार चैम्बर नहीं है, पर इसमें एक्सेप्शन है crocodile का, मैं बताऊंगा आगे चल के। ये क्या है, ओवीपैरस, ओवीपैरस होंगे मतलब ये एग ले करेंगे। ओके, फिर क्या है यहाँ पे टेट्रापोडल वर्टिब्रेट, तो इसमें चार पैर ही पाए जाएंगे और यहाँ पे कहीं कहीं एब्सेंट भी होंगे, अभी आगे देखेंगे हम लोग। लिखा है बॉडी बायलेटरली सिमेट्रिकल, मतलब बॉडी का एक ऐसा प्लेन होगा जहाँ से इसको दो बराबर भागों में हम काट सकेंगे। ओके, तो इसकी बॉडी क्या होगी, बायलेटरली सिमेट्रिकल होगी। ठीक, division, divisible into four region, head, neck, trunk and tail. तो इसमें हेड भी पाया जाएगा, नेक भी होगा, इसमें ट्रंक भी होगा और इसमें टेल भी पाया जाएगा। ओके, देखिए इसमें क्या लिखा है, limbs two pair, two pair limb हो गए, और क्या है उसमें होगा, पर लिम्ब एब्सेंट भी होते हैं इसमें। अभी मैं देख, अभी देखिए अगले पॉइंट देखा होगा क्या लिखा है यहाँ पे, पेंटाडेक्टाइल। तो लिम्ब में क्या होंगे, पेंटाडेक्टाइल फाइव डिजिट पाएंगे। डिजिट क्या होंगे इसके, digit provide with horny claws. तो इसमें क्या होंगे, जिसमें अगर, अ, अगर पाए जाएंगे लिम्स उसमें क्या होंगे, हॉर्नी क्लॉज, मतलब पंजे नुमा इसका पैर पाया जाएगा।
उसमें नाखून होंगे लंबे लंबे। अब इसमें क्या लिखा हुआ है, देखिए लिखा है however limbs absent in few lizard and snake. तो कभी इसमें फ्यू लिजर्ड में और वहाँ पे हम कह सकते हैं कि स्नेक में भी क्या होते हैं, यहाँ पे एब्सेंट होते हैं, आपने देखा है स्नेक। अब देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, exoskeleton of horny epidermis scale shed shield plate. अब देखिए इसमें क्या पाया जाएगा, एपिडर्मल में स्केल पाया जाएगा, शील्ड पाई जाएगी, प्लेट पाया जाएगा। जैसे प्लेट आप देख सकते हैं कि crocodile वगैरह में। और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, स्कूट्स पाएगा। ये भी एक बोनी एक प्लेट लाइक स्ट्रक्चर होता है। अब क्या लिखा हुआ पे, ड्राई स्किन क्या होगी इसकी, ड्राई होगी, कॉर्निफाइड होगी, डिवाइड ऑफ ग्लैंड। इसके में क्या हुआ, ग्लैंड नहीं पाया जाएगा, इसके एपिडर्मिस में ग्लैंड नहीं पाया जाएगा। माउथ क्या होगा इसमें, टर्मिनल होगा, आपको पता है, आपने देखा है reptiles. Jaws bear simple conical teeth, तो इसमें जॉस में सिंपल कोनिकल टीथ पाए जाएंगे। Turtle teeth replace with horny beak, तो इसमें क्या होता है टर्टल में, आपने देखा होगा टर्टल में टीथ नहीं पाए जाते हैं, पर इसमें हॉर्नी बीक पाई जाती है, उसकी बाइटिंग फोर्स भी बहुत ज़्यादा होती है। ओके, अब क्या लिखा है यहाँ पे, alimentary canal terminates into the cloacal aperture. तो इसमें क्या पाया जाएगा, इसमें क्लोएकल अपर्चर, आपको बताया मैंने क्लोएकल अपर्चर क्या होता है, रिप्रोडक्शन के लिए, एक्सक्रीशन के लिए, और ये कॉमन ओपनिंग होता है। अब देखिए क्या लिखा है वहाँ पे, एंडोस्केलेटन, इसका जो अंदर का स्केलेटन होगा वो क्या होगा, स्कल विद ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल। तो इसका जो स्कल क्या होगा, ऑक्सीपिटल जो कॉन्डाइल क्या होगा, मोनोकॉन्डाइलर होगा। आपको मैंने पिछले लेक्चर में समझाया था बहुत अच्छे से, जब मैं बोन्स पढ़ा रहा था फ्रॉग का, तो आप जाके वहाँ से क्लियर करिएगा, मोनोकॉन्डाइलिक डाइकॉन्डाइलिक। ओके, अब देखिए क्या लिखा हुआ है, a characteristic T shape interclavicle present. तो टी शेप का जो ये इंटरक्लेविकल होगा, देखिए कुछ इस तरह दिखाई पड़ता है यहाँ पे, वो होगा क्या, प्रेजेंट। ओके, अब देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ कि हार्ट यूजुअली थ्री चैम्बर, मतलब अक्सर इसमें थ्री चैम्बर पाया जाता है हार्ट। और यहाँ पे क्या लिखा हुआ, फोर चैम्बर crocodile, पर crocodile में क्या होगा, फोर चैम्बर पाया जाएगा। अभी जब crocodile पढ़ेंगे या फिर हम लिजर्ड पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे, क्लियर करेंगे क्या है ये। इसमें क्या लिखा, red blood corpuscles oval and nucleated, तो रेड ब्लड कार्पसल क्या है इसमें, और ये क्या हो, कोल्ड ब्लडेड, तो यहाँ भी कोल्ड ब्लडेड एनिमल है ये। ओके, मतलब ये अपनी बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन नहीं कर सकता है इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। अब क्या लिखा है यहाँ पे, हार्ट यूजुअली, सॉरी देखिए यहाँ पे क्या लिखा, रिस्पायरेशन बाय लंग्स। रिस्पायरेशन क्या होगा, लंग्स के द्वारा होगा थ्रू आउट द लाइफ। जैसे कि अगर एम्फीबियन देखते तो उसमें एक टैडपोल स्टेज में क्या होता था, उसमें होता था, अ, गिल्स के द्वारा, उसके बाद फिर एडल्ट में लंग्स के द्वारा। तो यहाँ पे क्या थ्रू आउट द लाइफ क्या होगा, लंग्स के द्वारा ही होगा। इसमें किडनी कैसी है, इसमें किडनी है मेटानेफ्रिक किडनी। एक्सक्रीशन यूरिकोटिलिक, तो इसमें जो एक्सक्रीशन होगा वो क्या होगा, यूरिकोटिलिक होगा, मतलब इसमें यूरिक एसिड निकलेगा। और एम्फीबिया में क्या था, उसमें था यूरियोटिलिक, तो यूरियोटिलिक में क्या था, यूरिया था उसमें एक्सक्रीटरी मटेरियल। तो इसमें क्या लिखा हुआ है, brain with better development of cerebrum, तो सेरेब्रम में, अ, एम्फीबियन के अकॉर्डिंग इसमें ज़्यादा क्या होगा, डेवलप होगा। ठीक, क्रेनियल नर्व क्या होगा, यहाँ क्रेनियल नर्व होगा बारह पेयर। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो क्रेनियल नर्व होगा वो होगा बारह पेयर। आपने देखा था फ्रॉग में तो कितना पढ़ाया था आपने, दस पेयर बताया था। सेक्सेस सेपरेटेड हो गए, इसमें जो सेक्स होगा वो सेपरेट होगा। डायोसियस समझ लीजिए। यहाँ का फर्टिलाइजेशन इंटरनल, इसका फर्टिलाइजेशन क्या होगा, इंटरनल होगा।
ओके, मोस्टली ओविपेरस, तो यहाँ पे क्या होगा, मोस्टली ओविपेरस, ये एग ले करेंगे। पेरेंटल केयर यूजुअली एब्सेंट, तो पेरेंटल केयर यहाँ पे एब्सेंट हो, जैसे कि एम्फीबिया में पेरेंटल केयर पाया जाता है फ्रॉग में। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, रेप्टिलिया में अगर हम उसका क्लासिफिकेशन करते हैं तो यहाँ पे लिखा है टेम्पोरल फोसा। तो जैसे कि खोपड़ी में अगर हमारे अंदर देखेंगे, हमारे अंदर भी टेम्पोरल बोन पाई जाती है, और इसी तरह से इसमें टेम्पोरल बोन तो नहीं पाई जाती, पर ये टेम्पोरल रीजन जो होता है इसका, इसके खोपड़ी का, वहाँ पे दो तीन चार बोन से मिलकर, अ, उस बोन्स में के जहाँ पे ज्वाइनिंग हो रही है, ज्वाइंट है जहाँ पे, तो वहाँ पे एक फोसा पाया जाएगा, जैसे बोलेंगे टेम्पोरल फोसा। उसकी बेसिस पे इस रेप्टाइल को क्लासीफाइड किया गया है। अगर आगे, अभी आगे मैं दिखाऊंगा आपको डायग्राम में समझ में आएगा। Class Reptilia is divided into two into three sub classes. कौन कौन से, देखिए इसमें फाइव सब क्लासेस हैं, अभी देखेंगे आगे चल के आप। तो वो क्या है, बाकी एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। इसमें जो, जो भी प्रेजेंट है वो कौन कौन से, एनेप्सिडा और यहाँ पे डायप्सिडा, जो कि लिविंग भी है, एक्सटिंक्ट भी हो चुके हैं, और यहाँ पे क्या है, पैरासिडा। चलिए देखते हैं इसका क्लासिफिकेशन। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अब देखिए बुक में देखेंगे तो पाँच लिखा होगा, मैं आगे दिखाऊंगा पाँच आपको। अभी क्या लिखा है, एनेप्सिडा, पैरासिडा, डायप्सिडा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि टेम्पोरल फोसा एब्सेंट, तो जो इसका ब्रेन का पार्ट हो, जो इसका हेड का पार्ट होगा, वहाँ पे देखेंगे कोई यहाँ पे अभी टेम्पोरल फोसा या कोई भी ऐसा गड्ढा नहीं पाया जाएगा। देखिए टेम्पोरल फोसा काम क्या है, इसमें जो बोन्स, जो इसमें मसल्स होती हैं, मैंडिबल की मसल या, अ, ज्वाइनिंग की जो मैस्टिकेशन के लिए मसल्स होती हैं, वो इसके अंदर जाके फिट होती हैं। वही इसमें क्या करती हैं, वही इसमें जित-, जितनी ज़्यादा इनकी बाइटिंग फोर्स होती है, आप देखोगे रेप्टाइल में crocodile की, तो ये जो टेम्पोरल फोसा है ये इसकी मदद से ही और स्ट्रॉन्ग बनता है, क्योंकि जो मसल्स है टेम्पोरल मसल्स, ये किस मदद करता है, ये हेल्प करता है मैस्टिकेशन में या बाइटिंग में। ओके, चलिए अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, टेम्पोरल फोसा एब्सेंट है, extinct as well as living. तो इसमें एक्सटिंक्ट कौन कौन से हैं, देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, कॉटिलोसूरिया, इसमें साइमोरिया आएगा। ओके, देखिए साइमोरिया कुछ इस तरह से दिखता था जब ये था, अब ये एक्सटिंक्ट हो चुका है। अब क्या है यहाँ पे क्लियोनिया, तो क्लियोनिया में क्या जानते हैं आप, तो टॉर्टोइज देखते हैं, जो कछुआ देखते हैं, उसके ऊपर देखिए कैरापेस पाया जाता है, बॉडी कवर्ड होती है कैरापेस से, तो उसमें टॉर्टोइज और क्लियोनिया एंड टेस्ट्यूडो आपने देखा होगा। अभी मैं आपको दिखाऊंगा आपको क्लासिफिकेशन जो इसका करेंगे हम। देखिए इसमें क्या है, पैरासिडा, वन टेम्पोरल फोसा प्रेजेंट होंगे इसकी, और जो ये क्या हो सकता है, अब तक ये एक्सटिंक्ट हो चुका है। और डायप्सिडा, डायप्सिडा में क्या होगा, टू टेम्पोरल फोसा, अभी डायग्राम में समझ में आएगा आपको। देखिए टू टेम्पोरल फोसा पाया जाएगा इसमें, दो टेम्पोरल उसके रीजन में फोसा या, अ, गड्ढे पाए जाएंगे। अब देखिए इसमें थ्री क्लास कौन कौन से हैं, इसमें है कौन कौन से क्लास, देखिए इसमें है रेंकोसिफेलिया, स्क्वामाटा और क्रोकोडिलिया, इसमें तीन दिख रहे हैं आपको। अब देखिए इसको, इसमें रेंकोसिफेलियम क्या होता है, रेंकोसिफेलियम केवल एक ही लिविंग इसमें रिप्रेजेंटेटिव इसका बचा हुआ है, जिसको बोलते हैं हम लोग sphenodon. ओके, अब देखिए स्क्वामाटा में क्या होगा, स्क्वामाटा में, सॉरी, क्रोकोडिलियम क्या होंगे, देखिए क्रोकोडिलिया में क्रोकोडाइल्स आते हैं, आप जानते हैं एलिगेटर, crocodile आपने नाम सुना होगा, तो इसके अंदर क्या आते हैं, क्रोकोडाइल्स। अब स्क्वामाटा में क्या होगा, स्क्वामाटा में को फिर हम दो ऑर्डर में डिवाइड करेंगे, कौन कौन से, ओफिडिया और क्या पे लेसरटीलिया। तो ओफिडिया में क्या होगा, ओफिडिया में होगा जितने स्नैक्स आएंगे और लेसरटीलिया में जितने लिजर्ड होंगे वो आएंगे। ओके, अब देखिए जो टेम्पोरल फोसा की बात कर रहे हैं बार बार, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए ये एनेप्सिडा है, तो इसमें यहाँ पे जो ये बोन्स पाई जा रही है मिलके, यहाँ पे कोई भी, चाहे पेराइटल, पोस्ट ऑर्बिटल, स्क्वामोजल, यहाँ पे कोई भी पाया नहीं जा रहा अभी तक, क्या इसमें कोई टेम्पोरल फोसा या कोई गड्ढा नहीं पाया जा रहा है। ओके, अब देखिए हम देखते हैं डायप्सिडा में, सॉरी इसमें देखते हैं ये क्या है, ये है पैराप्सिडा। पैराप्सिडा में देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, पेराइटल, पोस्ट ऑर्बिटल और स्क्वामोजल। इसके बीच में क्या पाया जा रहा है, यहाँ पे, यहाँ पे एक फोसा पाया जा रहा है, यहाँ पे एक गड्ढा पाया जा रहा है, इसके बेस पे इसको डिवाइड किया गया है, ये पैरासिडा है, पर ये एक्सटिंक्ट हो चुका है। अब देखिए जो प्रेजेंट में कौन है, यहाँ पे सी लिखा है, यहाँ पे लिखा डायप्सिडा। देखिए यहाँ पे दो एप्सिडा पाए जा रहे हैं, देखिए दो आर्क कह सकते हैं एक तरह से हम, दो आर्क या दो गड्ढे इसके अंदर पाए जा रहे हैं। ये क्या है, ये है पेराइटल, किस किस बोन के बीच बने हैं, पेराइटल, स्क्वामोजल और यहाँ पे देखिए पोस्ट ऑर्बिटल और जुगल, ये तीनों चारों बोन्स के बीच में ये जुड़ के बना हुआ है, और यहाँ पे क्वाड्रेटो जुगल। ओके, तो यहाँ पे क्या है, दो यहाँ पे पाए जा रहे हैं उभार या फोसा, गड्ढे या फोसा। अब देखिए ये क्या है, ये भी है साइनप्सिडा। तो यहाँ पे देखिए साइनप्सिडा में क्या होता है, यहाँ पे पैराइटल, स्क्वामोजल, जुगल और इन सब के पोस्ट ऑर्बिटल के बीच में क्या बन रहा था, यहाँ पे एक गड्ढा बन रहा था। ओके, तो इसी के बेस पे classification किया गया है किसका, रेप्टाइल का। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड। देखिए ये classification तो हमने पढ़ लिया, पर हमने बताया था ना कि पांच, इसमें लिखा हुआ पांच मेजर ग्रुप्स हैं, तो उन ग्रुप में पहला हम पढ़ते हैं एनेप्सिडा। ये देखिए एनेप्सिडा में होता क्या है, इसमें क्या है, नो टेम्पोरल ओपनिंग, कोई टेम्पोरल इसमें ओपनिंग नहीं पाई जाती, मैंने दिखाया आपको अभी। इसमें देखिए क्या आता है, इसमें आता है chelonia या टेस्ट्यूडीनिया। टर्टल जानते होंगे आप, टर्टल देखा होगा आपने, जो, अ, टर्टल देखा होगा तो वो आपने जो देखा होगा खेतों, वो जो, अ, तालाब वगैरह में पाए जाते हैं वो दूसरी तरह दिखते हैं, पर अगर हमें कभी हम नेशनल जियोग्राफिक या किसी चैनल पर देखते हैं तो वो हमें बड़े बड़े दिखाई पड़ते हैं। तो देखिए क्या अंतर दोनों में है। देखिए बॉडी क्या होती है, बॉडी शॉर्ट होती है, ब्रॉड ओवल होती है, लिम्स क्लॉव होते हैं इसमें, लिम्स मतलब इसमें पंजे पाए जाएंगे, पेडल लाइक पाए जाएंगे। बॉडी क्या है इसमें, बॉडी एनकेस्ड किसमें होती है, एक कैरापेस के अंदर बॉडी इसकी कवर्ड होती है, आप जानते हैं। इसकी स्कल क्या है, इसका सा-, एनेप्सिडा इसकी स्कल है, एनेप्सिड है इसका। और क्या है, नो स्टर्नम इज फाउंड, इसके बोन जो स्टर्नम बोन होती है उसके अंदर नहीं पाई जाएगी। टीथ इसमें एब्सेंट होगा, आपको बताया मैंने, हॉर्नी जिसमें पाए जाते हैं शीर्ष से आपके पाए जाते हैं, मतलब इसका जो, अ, टीथ तो नहीं पाया जाएगा, पर इसमें जो इसका, अ, माउथ का रीजन होता है अंदर का, वो बहुत ही स्ट्रांग होता है। यहाँ क्या है, क्लोएकल अपर्चर, तो क्लोएकल अपर्चर एक लॉन्गिट्यूडनल स्लिट लाइक पाई जाएगी ना, ऐसे नहीं, जबकि एक लॉन्गिट्यूडनल स्लिट लाइक पाई जाएगी ओपनिंग यहाँ पे। ओके, इसमें क्या लिखा हुआ है देखिए, इसका लिखा हुआ है कि हार्ट इनकम्प्लीट होगा इसमें, सही बात है, हार्ट इनकम्प्लीट होगा क्योंकि इसमें फोर चैम्बर इसमें एब्सेंट होगा।
Copulatory organ single and simple. Okay, इसमें देखिए, देखिए आपने तालाबों में देखा होगा इस तरह का कुछ, ये क्या है, ये है ट्रायोनिक्स। और जो आपने देखा होगा बहुत बहुत ही आप देखा होगा हज़ारों, सौ सौ डेढ़ सौ साल तक जो टॉर्टाइस जो जिंदा होते हैं वो क्या है, वो है टेस्ट्यूडो। और ये क्या आपने देखा होगा, यहाँ पे देखा होगा, ये क्या है, ट्रायोनिक्स, इस तरह का आपने देखा होगा अक्सर। ओके, देखिए, देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यूरिपसिडा, ये क्या है, ये एक्सटिंक्ट हो चुका है। ओके, अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ, पैराप्सिडा, ये भी क्या हो चुका है, ये भी हो चुका है एब्सेंट। तो उसकी जो बोन्स होती है supra temporal bone and post frontal bone, इसकी बेस पे ही इसका जहाँ पे ये, अ, फोसा पाया जाएगा उसके बेस पे इसको क्लासिफाइड किया गया था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड, क्या लिखा है यहाँ पे, साइनेप्सिडा, ये भी क्या हो चुका है, एक्स-, एक्सटिंक्ट हो चुका है। अब मैंने बताया कि क्या पता था डायप्सिडा, तो आप ये दो याद रखिए, अगर आपको चार ऑप्शन मिलता है तो एनेप्सिडा मिलेगा और क्या मिलेगा, डायप्सिडा, उसके बाद ड्यूरोप्सिडा, पैराप्सिडा, साइनेप्सिडा देगा। तो जान लीजिए दो जो एक्सटिंक्ट हो चुका है उससे तो नहीं पूछ रहा है क्वेश्चन, जो हमारे सिलेबस में है वो, वो प्रेजेंट में है, वो लिविंग है, तो उससे क्वेश्चन पूछेगा, तो आप आंसर लगा सकते हैं डायप्सिडा या एनेप्सिडा में, जैसा कि, जैसा भी ऑप्शन होगा आपके पास। देखिए मैंने बताया था डायप्सिडा में क्या होते हैं, रैंकोसिफेलिया। तो रैंकोसिफेलिया दिखता कैसे था, देखिए ये रैंकोसिफेलिया है कुछ, ये ऐसे दिखता है, इसे बोलते हैं टुआटारा। ये कहाँ पाया जाता है, ये पाया जाता है न्यूजीलैंड में, ये पाया जाता है न्यूजीलैंड में। ये एक ही रिप्रेजेंटेटिव है रैंकोसिफेलिया का। इसमें की बॉडी क्या होती है, स्मॉल लॉन्गेटेड, जो भी इसमें पेंटाडेक्टाइल लिम्स, तो जितने भी करेक्टर्स थे, और ये देखिए heart is incomplete, no copulatory organ, तो जितने भी करेक्टर्स थे, और इसमें एक अलग से आइस पाई जाती है जिसको बोलते हैं क्या, पीनियल आई, या इसको बोलते हैं थर्ड आई। तो इसमें थर्ड आई जैसे करेक्टर भी पाए जाते हैं। तो अगर आप, अगर एग्जाम में ऐसा कुछ ऑप्शन आता है तो आप क्या लगाएंगे, रैंकोसेफेलिया, टुआटारा या sphenodon. ओके, देखिए अब क्या यहाँ पे है, यहाँ पे है स्क्वामाटा। स्क्वामाटा में मैंने आपको दिखाया था कि दो, अ, लेसर्टिलिया और ओफिडिया, तो उसमें स्नैक थे और क्या थे, और लिजर्ड थे। तो यहाँ पे क्या लिया, advance, small, small to medium elongated body क्या है इसमें, अगर इसमें क्लॉज पाए जाएंगे पर एब्सेंट होते हैं कि इसमें लिजर्ड में एब्स-, ए, स्नैक में एब्सेंट हो गए। एक्सोस्केलेटन क्या होगा इसमें, हॉर्नी एपिडर्मल स्केल, जो नॉर्मल करेक्टर्स थे यहाँ पे सब उसी तरह दिख रहा है। इनकम्प्लीट हार्ट होगा ये आपको पता है, और टीथ क्या होगा, एक्रोडोंट और प्लूरोडोंट। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड। देखिए फिर क्या लिखा है, ऑर्डर क्रोकोडिलिया। इसमें क्या होगा, लार्ज साइज के पाए जाते हैं, ये कार्निवर्स होते हैं, एक्वेटिक Reptiles होते हैं, tail long strong and laterally compress होती है इसकी टेल। अभी मैं दिखाऊंगा डायग्राम में आपको, आपने देखा भी है ये।
अब देखिए स्कल क्या है इसका, स्कल क्या है इसका, डायप्सिडा। स्कल क्या है इसका, डायप्सिडा। तो डायप्सिडा में देखिए पाए जाते हैं क्या, डायप्सिडा में ये स्नेक और लिजर्ड भी थे, और यहाँ भी क्या है, crocodile भी क्या है यहाँ पे डायप्सिडा। ओके, टीथ क्या है इसके, न्यूमरस टीथ, बहुत थीकोडॉन्ट पाए जाएंगे। थीकोडॉन्ट मतलब कि इसके जो, अ, जैसे लोअर जॉस के टीथ ऊपर जाके यहाँ पे फिट होंगे, इसको बोलते हैं थीकोडॉन्ट, सॉकेट में एक तरह से कह सकते हैं। और देखिए यहाँ पे कैरेक्टर क्या है, यहाँ पे है, इसका हार्ट क्या है, हार्ट इसका फोर चैम्बर है, ये इसका कैरेक्टर है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए यहाँ पे दो डायग्राम दिख रहे हैं आपको, एक यहाँ पे क्या है, एक है एलिगेटर का और एक है crocodile का। जो इंडियन crocodile है वो कुछ ऐसा दिखता है और अमेरिकन एलिगेटर कुछ ऐसा दिखता है। आप कहेंगे सर ये दोनों तो बिल्कुल सेम दिख रहा है, आप इसको ऊपर से देख के नहीं पहचान पाएंगे, पर जब इसकी डीप नॉलेज में जाएंगे तो आप पहचान सकते हैं। चलिए मैं आपको आगे दिखाऊंगा। और ये है घड़ियाल, ये है घड़ियाल जो कि गंगा में पाया जाता है हमारे। इसकी स्नाउट क्या, उसका मुंह क्या होता है, बहुत ही लंबा होता है। आप इसको नॉर्मली पहचान सकते हैं कि हाँ ये घड़ियाल है। ओके, देखिए डिफरेंस क्या होता है इसका। देखिए जब हम देखते हैं crocodile को तो उसका क्या होता है, उसका जो स्नाउट का रीजन होता है वो क्या होता है, नैरो होता है। और यहाँ पे क्या होता है देखिए एलिगेटर में क्या होता है, ब्रॉड होता है, और इसका तो बहुत नैरो होता है। ओके, घड़ियाल का। अब देखिए यहाँ पे क्या है, crocodile. तो crocodile का जो यहाँ पे फोर्थ मैंडिबुलर टूथ है जो कि लोअर जॉस में पाया जाता है मैंडिबुलर टूथ, तो ये क्या करता है, ये ऊपर से दिखाई देता है crocodile में, मतलब इंडियन जो crocodile उसमें दिखाई देगा, पर जो अमेरिकन एलिगेटर है उसमें ये चौथा टीथ मैंडिबुलर टीथ टूथ जो होता है वो क्या होता है, नॉट विजिबल एक्सटर्नली, बाहर से इसको हम नहीं देख पाएंगे। तो ये करेक्टर है, इसको देख के आप पहचान सकते हैं। और इसको तो आप जानते ही हैं, ये इसकी टीथ, इसके माउथ बिल्कुल लंबा होता है, स्नाउट जैसा इसका लंबा होता है। ओके, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।